हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल CivilMantraa में। दोस्तों आज हम एक नया क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों आइए हम बात करते हैं हमारा क्वेश्चन क्या है। Compaction of embankment is carried out in 500 mm thick layer. मतलब कि दोस्तों जो उसकी थिकनेस है एक लेयर की वो है हमारी है 500 mm। The rammer use for compaction has a foot area, मतलब कि जिसके द्वारा हम उसको कंपैक्ट कर रहे हैं उसका जो एरिया है वो है 0.05 square metre. And the energy imparted in every drop of hammer, sorry rammer is 400 newton metre. मतलब कि एक बार इसको ड्रॉप करने पर जो एनर्जी वहाँ पे मिल रही है उसको वो है 400 न्यूटन मीटर की। Assuming 50% more energy in each pass over the compacted area due to overlap. यहाँ दोस्तों जो 50% उसकी एनर्जी है वो, क्योंकि दोस्तों आ, हम जब इसको सॉइल कंपैक्ट करते हैं, मान लीजिए एक बार यहाँ पे कंपैक्ट किया तो दोबारा यहाँ पे कंपैक्ट रैमर करें तो कुछ ना कुछ एरिया यहाँ तक आता है, जिसके बाद 50% एनर्जी हमारा जो overlap कारण उसमें लॉस हो जाती है। तो ये ध्यान दीजिएगा, the number of passes required to develop compactive energy equivalent to Indian standard light compaction for each layer would be. मतलब कि अगर हम उसमें Indian Standard लाइट के द्वारा मान के तो उसमें कितना नंबर ऑफ पास है, मतलब कि उसको हमको कितना पास देना चाहिए, ये चीज़ पूछा जा रहा है। तो हम पहले दोस्तों यहाँ देखते हैं थिकनेस हमारा जो दिया हुआ है उसको हम डॉट डाउन कर लेते हैं। मैं थिकनेस दिया दोस्तों वो है हमारा 500 mm। अगर हम इसको मीटर में चेंज करें तो दोस्तों ये हो हमारा हो जाएगा 0.5 metre as you know. And the given energy यहाँ पे दिया है the energy sorry rammer area, जो मतलब कि एरिया ऑफ फुट एरिया हम बोल सकते हैं, फुट एरिया ऑफ रैमर। जो फुट एरिया ऑफ रैमर दिया है दोस्तों वो दिया है यहाँ पे, it will be equal to 0.05 square metre. It is given here दोस्तों, you can say you, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे दिया हुआ है। एंड uh, अगर हम आगे बात करें तो यहाँ पे कुछ और भी दिया है, दिया है कि एनर्जी पा सॉरी इंपॉर्टेंट एनर्जी, तो यहाँ पे लिख सकते हैं हम energy imparted by rammer, imparted by rammer. दोस्तों यहाँ पे जानिएगा, यहाँ पे लिखा पर पास, एक बार में कितना एनर्जी वो इम्पार्ट कर रहा है, मतलब कितना दे रहा है, तो वो हमारा है 400 न्यूटन मीटर। ये चीज़ तो यहाँ पे हो गया दोस्तों। और एक चीज़ बोला था 50% मोर एनर्जी, अभी हम इसको आगे डिस्कस करेंगे कहाँ पे ये यूज होगा। अब यहाँ बात आती है Indian standard light compaction test. इसके बारे में दोस्तों आपको ध्यान होना चाहिए, क्योंकि यही यहाँ पे आ, माना जाता है कि यहीं भी थोड़ा इसको दिक्कत होती है बच्चों को सॉल्व करने में। तो आइए हम बात करते हैं यहाँ पे आ, जो हमारा Indian standard light compaction test होता है उसमें जो हैमर यूज होता है दोस्तों वो होता है 2.6 किलोग्राम का, आप जानते होंगे। और यहाँ पे जो हाइट होती है वो three hundred, three hundred ten M M से यहाँ पे उसको हाइट को हम रैमर को फॉल कराते हैं, गिराते हैं। और यहाँ पे तीन लेयर, सॉइल को तीन लेयर में यहाँ पे रखा जाता है और हर एक लेयर को 25 टाइम मतलब 25 ब्लोज यहाँ पे दिए जाते हैं। और उसका जो वॉल्यूम का सॉरी मोल्ड का वॉल्यूम होता है वो होता है वन थाउजेंड सी सी। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा दोस्तों। अब हम इसको बात क्यों कर रहे हैं, यहाँ से हम निकालने वाले हैं compaction, compactive energy ऑफ यहाँ पे standard light, light compaction test का। तो यहाँ अगर बात करें compactive energy का, किसका दोस्तों, compactive energy का। तो यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें compactive energy का, तो इसको दोस्तों आपको फॉर्मूला पता होगा N multiply by N into W into H upon V. और दोस्तों यहाँ पे क्या है वो बता दें, यहाँ पे हमारा है ये नंबर ऑफ लेयर, ये एन है नंबर ऑफ ब्लोज, डब्लू है वेट ऑफ rammer, एच हमारा है दोस्तों यहाँ पे height, fall height, falling height, और वी हमारा है वॉल्यूम ऑफ मोल्ड। अगर हम यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो लेयर आएगा, यहाँ पे देखिए थ्री लेयर लिखा गया, तो यहाँ पे थ्री लेयर हो जाएगा। मल्टीप्लाई नंबर ऑफ ब्लोज, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव ब्लोज दिया जा रहा है तो ट्वेंटी फाइव ब्लोज, और यहाँ पे वेट हमारा टू पॉइंट सिक्स किलोग्राम है। अब हम इसको चेंज भी करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा two point, sorry, two point six. और अगर हम आगे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे हमारा हो जाएगा हाइट, तो ये हमारा आएगा zero point three one zero. अब दोस्तों यहाँ देखिए किलोग्राम में है, इसको हम न्यूटन में चेंज करेंगे और सब कुछ अगर करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा one thousand C C multiply by ten to power minus two की पावर थ्री, क्योंकि दोस्तों हम इसको क्या निकालने हैं, मीटर क्यूब में निकालने चेंज करने वाले हैं। तो अगर हम इसको कैलकुलेशन को पूरा करेंगे दोस्तों तो ये आ जाएगा हमारा, ये हमारा आएगा six zero four five zero kilogram metre per metre cube. अब हम इसको यहाँ पे न्यूटन में भी चेंज कर सकते हैं, इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे तो ये हमारा हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे, अ, six zero four, six zero four point five zero, यहाँ पे हो जाएगा न्यूटन मीटर पर मीटर क्यूब। कुछ हमारा इस प्रकार से यहाँ पे आने वाला है। अब अगर हम इसको आगे सॉल्व करें दोस्तों तो यहाँ पे अब दिया गया होगा, अभी हम निकालने जा रहे हैं compactive energy per drop of hammer. क्या, compactive, compactive energy per drop of hammer. अब ये दोस्तों कैसे आएगा ये देखिए, क्योंकि यहाँ पे हमको एक बार निकालने पर कितना एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है दोस्तों हमको निकालना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे टोटल एरिया हमारा कितना, सॉरी कितना एनर्जी इंपार्ट हो रहा है, तो वो रहा था हमारा फोर हंड्रेड न्यूटन मीटर का, और उसका जो एरिया आ रहा है दोस्तों वो आएगा, देखिए यहाँ पे वॉल्यूम निकालेंगे, क्या निकालेंगे, वॉल्यूम। यहाँ पे जो एरिया है वो है जीरो पॉइंट जीरो फाइव और जिसका थिकनेस वो है zero five hundred M M. यहाँ पे इसको वॉल्यूम निकाल चेंज करें तो यहाँ पे ये हो सकता है zero point zero five multiply by zero point five. तो यहाँ पे दोस्तों ये आ सकता है, ये आ जाएगा sixteen thousand, sixteen thousand newton metre per metre cube. अब दोस्तों देखिए जो यहाँ पे compactive energy है टेस्ट का वो इतना है, और जो यहाँ पे compactive energy निकालने पर ड्रॉप हैमर का वो इतना है।
हमको कितना नंबर ऑफ पास देना पड़ेगा दोस्तों ये हमको निकालना है, तो हम इसको भी निकालते हैं दोस्तों। यहाँ पे हो जाएगा multiply by sorry ten to power cube, ये भी ध्यान देना दोस्तों, यहाँ पे टेन टू पावर क्यूब आएगा, ये ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया था, यहाँ नहीं लिखे थे, तो ये दोस्तों ध्यान दीजिएगा। अब हम आ चलते हैं आगे। तो दोस्तों यहाँ बोला गया the energy supplied will be 1.5 times, मतलब क्यों, क्योंकि पहले 1 टाइम्स हम मतलब 100% था ही, लेकिन 50% हमको और ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ रही थी, इसलिए हम यहाँ पे 1.5 टाइम्स करेंगे। This value on account of the overlap of rammer foot points, क्योंकि यहाँ पे हमको पता है कि रैमर का फुट जो है वो ओवरलैप कर रहा है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम मानते हैं यहाँ पे हमको नंबर ऑफ पासेस कितना देना पड़ेगा एन, और जो हमारा एनर्जी होगा वो 1.5 टाइम ज़्यादा देना पड़ रहा है। और कौन सी एनर्जी है, एक बार का जो एनर्जी है वो है दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे 16,000, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 16,000 से, इक्वल टू जो हमारा compactive energy आया था टोटल का अकॉर्डिंग टू हमारा compaction, sorry standard light weight compaction कारण, तो यहाँ पे ये आ रहा था दोस्तों हमारा 604.50 मल्टीप्लाई बाई टेन पावर थ्री और यहाँ पे, अ, इंटू थ्री। अब हम इसको अगर हम यहाँ एन इक्वल टू निकालेंगे दोस्तों तो हमारा आ जाएगा 25.18, जो लगभग इक्वल टू आ जाएगा यहाँ पे 20.6 के। तो दोस्तों हमको जो नंबर ऑफ पासिंग आएगा दोस्तों वो आएगा 26, मतलब हमको 26 टाइम्स हमको रैमर को यहाँ पे पास कराना होगा सॉइल को कंपेयर करने के लिए। तो दोस्तों इस पर हमारा ये भी क्वेश्चन सॉल्व होता है दोस्तों। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।